हमें उमीद है कि आपको हमारे चैनल पर दिखाए गए वीडियो काफी यूसफुल लगेंगे. आज हम आपको दिखाएंगे लकड़ी के दरवाजे के लिए लोहे से बने पटम पाइप की फ्रेम कैसे बनाते हैं. इसकी लंबाई, इसकी चोड़ाई के बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे. आप इसकी लंबाई के लिए 6 फिट आधा इंच के दो पाइप काट ले. फिटिंग के अनुसार आप 6 फिट 1 इंच या 6 फिट 2 इंच या और भी बढ़ा सकते हैं. जोइंट करने के लिए दोनों पाइप के एक एक हिसे को इस तरह से कट कर ले. फ्रेम की चोड़ाई अंदर से जनहा दर्वाजा फिट होगा उसे 3 फिट 1 सेंटीमीटर रखे, ताकि दर्वाजा फिट करने के बाद उसे ओपन क्लोज करने में प्रॉब्लम ना हो. निचले हिसे पर आप एंगल या पत्ती लगा सकते हैं. पहले आप इसे हलका वेल्ड करें. फ्रेम को पूरी तरह से सेब में करें और फिर पूरी तरह से वेल्ड कर लें. उसके बाद फ्रेम के बाहर दोनों तरफ 6 या 7 इंच के एंगल के 3-3 टुकड़े वेल्ड कर दे, ताकि दीवाल के अंदर फ्रेम की सही पकड़ हो सके. फिनिशर के लिए ग्रेंडर से अच्छे से वेल्ड किये हुए जगा को घिस दे. अब यह फ्रेम फिट करने के लिए तेयार है. विडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे.